ओम परकास बालमीकी ओम परकास बालमीकी के बारे में जान लेते हैं उसके बाद पढ़ेंगे हम जूठन ओके तो ओम परकास बालमीकी का जनम 30 जून 1950 को हुआ था जनम अजधान है बर्ला मुझहपर नगर उत्तर पर्देश मादा पिता मकुंदी देवी और छोटन लान सिक्षा इसका हुआ था अच्छर ग्यान का प्रारंब मास्टर सेवक राम मसीही के खुले बिना कमरे बिना टाठ चटाई वाले स्कूल से इसका अच्छर ग्यान कहां से प्रारंब हुआ था सेवक राम मसीही मसीही के खुले बीना कमरे बीना टाट चटाई वाले स्कूल से उसके वाद बेसिक प्राहिमरी स्कूल में दाखिला एगारमी की परिक्षा बरला इंटर कॉलेज एगारमी की परिक्षा कहां से उतिन की बरला इंटर कॉलेज बर्ला से उतिर्ण लेकिन बार्मी की परिक्षा में अनुतिर्ण यह एगार्मी की परिक्षा तो पास कर लिये लेकिन बार्मी की परिक्षा में अनुतिर्ण रुगिया उसका परिक्षा बार्मी में कोई कारण से फलसरूप बर्ला कॉलेज छोड़ कर डी एवी इंटर कॉलेज देहरादून में दाखिला हुआ कई वर्षों तक पढ़ाय वादित मतलब कई वर्षों तक इनका पढ़ाय जो है वो रुख गया था उनीस अभिरानवेन में हे मुवंती नंदन बहुगुना गढ़वाला सिरी नगर विश्व विद्याले से हिंदी में M1 वीर्थी है इसका बार्मी कक्षा में ही ओडिनेंस फेक्टिरी देहरादून में अपरेंटिस की नोकरी फिर ओडिनेंस फेक्टिरी चांदा चंदरपूर महराष्ट में डॉप्ट मेन की नोकरी समपर्ती भारत रतन सरकार के रक्षा मतराले के तत्पदान विभाग के अधीन ओडिनेंस फेक्टिरी के ओप्टो एलेक्ट्रोनिक्स फेक्टिरी देहरादून में अधिकारी के रूप में कारियरत समान इसको मिला है डाक्टर अंबेतकर राष्ट्रे पुरुषकार उनिसो तिरानवेर में मिले ओमपरकास बालमिकी के डाक्टर अंबेतकर राष्ट्रे पुरुषकार का मिले उनिसो तिरानवेर में परिवेश समान का मिले उनिसो तिरानवेर में ओमपरकास बालमिकी के परिवेश समान का मिले उनिसो तिरानवेर में जैसिरी समान कब 1996 में कथा करम समान कब 2000 में फिर से मैं बोल रहा हूँ आप याद रख लीजे डाक्टर अमबेत कर राश्टीरे पुरुसकार समान कब मिले इसको 1994 में उंपरकास बालमीकी को परिवेश समान कम मिले 1995 में जैसिरी समान कम मिले 1996 में कथा करम समान कम मिले 2000 में किरतिया है इनका जूठन जूठन ये चेप्टर हम परहेंगे ये कौन है आत्म कथा है जूठन जो है वो आत्म कथा हैं सलाम गुस पेटिये कहानी संगरा है सदियों का संताप वस भूत हो चुका अब आवर नहीं कविता संकलग दलित सहिते का सौंधर्य सास्तर क्या है आलोचना महराश्ट में मेगदूत नाम की नाटी संस्ता अस्थापित की इस संस्ता के माधियम से अनेक नाटकों में अभिने के सासाथ मंचन निदेशन भी किया जो ओम परकास बालमी की है वो महराश्ट में मेगदूत नाम की नाटी संस्ता अस्थापित की इस संस्ता के माधियम से अनेक नाटकों में अभिने के सासाथ मंचन निदेशन भी किया हिंदी छेतर में पिछले दसकों में आये समाजिक उभार और गहराती राजनितिक चेतना के कारण दच्छीन और महराश्ट परदेशों की तरह हिंदी साहिते में भी दलित चेतना एवं भावधारा का विकास हुआ यह समाज एवं साहिते के लिए हितकार एवं सुभ है इससे यह तथे परमानित होता है कि समाज में समानती जकरबंधियां तूट रही है यह धीली पर रही है बिगानिक परिडिष्टी समाजवादी और वेचारिक जागरन मानवधिकारवाद और लोकतंत्र के युग में समानती सोच और भेद बुद्धी पर ठीकी समाजवेर्था अमुल बदलनी चाहिए उसे मध्ययोगीन संसकारों से उबर कर समता नयाय बंधुतो और समाजिक सदभाव की दिशा में अपना काया कल्प करना चाहिए समाजिक राजनितिक संस्किर्थिक छेतरों में दिखाई पड़ते पिछरा दलित उभार और संपरदाय जाती लिंग आदी के विवेदों के विरुद आंदोलनों के पिछे की कामना संकलंप और विचार का यही सार है उन परकास बालमी के हिंदी में दलित आंदोलन से जुरे महत्पोन रचनाकार हैं उनके सहित्ते में महज आकरोस और परतिकिरिया से परे समता नयाय और मानवयता पर ठीकी एक नई पुरुंतर समाजिक चेतना और संस्किर्ती बोध की आहट हैं वे सिर्फ किन ही विचार धनाओं के संसर्ग और ताप निर्भर समिकर्णों और फर्मोलों के सहारे नहीं लिखते उनके लेखन में उनके अपने जिवननुभवो की संचाय और वास्तो बोध से उपजित जीवन रचना संस्किर्ती की अभिव्यक्ती होती हैं दलीत जीवन के रोस और आकरोस को वे अपने संवेदनात्मक रचनानोभवो की भठी में गला कर रचना की एक नई इवारत पेस करते हैं जिसका परिपरेक्षे वयापक अर्थों में मानविये हैं ओम परगास बानमिके की आत्मकथा जूठन ने वयापक पाठक वर का ध्यान आकिरिष्ट किया था उनकी आत्मकथा का यह पस्तुत संकलित अंस बनगी के रूप में हैं इस अंस में संपुन आत्मकथा पढ़ने की परिणा जगती हैं आत्मकथा और उसका यह संकलित अंस अंतीरंजित और वास्तविक हैं वास्तविकता का माटी और पानी सरिखा रंग की इसके रचनातमक गध की विशेष्टा है अपनी समेदना और मर्म असपरसिता के कारण पस्तुत अंस मन पर गहरा असर छोड़ता है तो दोस्तो हम परहेंगे रोज रोज यह है आत्मकथा रोज जो है यह आत्मकथा है उसी को हम परहेंगे अगले एपिसोड में